कि चलो डिटर्मिनेंट्स ओफ एथिक्स देख लिया था आज देखते हैं क्या एसेंस और कॉंसेक्वेंस ओफ एथिक्स ठीक है तो एसेंस देख लेते हैं क्या है एसेंस ओफ एथिक्स एसेंस मतलब समझते हो ना एसेंस का मतलब वो तहसार मतलब कंक्लूजन मतलब सबकुछ एथिक्स का अगर conclude करके हम बात करें कि एथिक्स क्या है और किससे related है किस चीज से deal करता है तो वही चीज हमको समझना घृ Bowl तो कुछ essence है, essence के बाद हम देखेंगे की अगर यह होगा तो उसका consequence क्या होगा होने के करण society में क्या हुता है और ethics ना होगा तो सुसाइटी में क्या होगा वो consequence में देखेंगे ठीक है पहले हिम समझ रहे है अथिक्स है उसका consequence मतलब essence क्या हूस तुछ शुक्षद हय तो सबसे पहलब ethics है जो है हम बात करते हैं कि justice का concept होता है, sense of justice होता है, उससे deal करता है ethics, मतलब जो यह idea of justice होता है, वो central होता है idea of ethics के, यह है justice, यह ethics, एथिक्स के center में क्या चीज रख करके ethics को बनाया जाता है, justice को, ताकि समाज में न्याय की स्थापना हो पाए, अब यह justice कैसा हो सकता है, यह justice हो सकता है, आपका social justice हो सकता है, समाजिक न्याय, ethics के कारण समाजिक न्याय आए, ethics के कारण आपका परियावरण का environmental justice आए, इसके साथ climate justice आए, सारी justice, जितने भी ट्रम आप जानते हो, human rights justice हो, उसे related justice हो, है न, तो मतलब क्या बोल रहा हूँ, कि the sense of justice is central to the idea of ethics, पहला essence, समझ में आए गया, the sense of justice is central to the idea of ethics, मतलब दूसरी language में क्या बोल सकता हूँ, मैं बोल सकता हूँ, ethics originate, originate from the sense of justice prevailing in a particular society, मतलब कुल मिला के क्या बोल रहा हूँ, कि जो ethics होता है, उसका central idea कि इसके इदगिर्द रहता है, तो justice के आदगिर्द, मतलब हर चीज़ पर वो justice establish करना चाहता है, समझ मैं गया, यह होगे, पहला point, ठीक है न, तो यह होगे हमारा, पहला essence हमने समझ लिया, दूसरा essence देखते हैं क्या है, दूसरा essence यह होता है, कि ethics क्या है, अभी तक हमने यही पड़ा न, ethics क्या होते हैं, आर, पहला, subjective होते हैं कि नहीं होते हैं, subjective in nature subjective in nature क्यों कि highly interpretation होता है इन चीजों का यह वेरी करते हैं varies from person to person यह वेरी करते है person to person प्लस यह mind dependent होते हैं हर व्यक्ति का अलग-अलग मत होता है तो यह mind dependent है जैसे कि मैंने आपको बताया था ना कि जैसे example देखो वेदांत philosophy है वेदांत philosophy उसमें द्वैत्वाद हो गया अद्वैत्वाद हो गया विशिष्ट अद्वैत्वाद हो गया तो वही अलग-अलग interpretation है कि इसलिए ethics क्या होते हैं? ethics are subjective in nature ठीक है ना? दूसरा ethics क्या है? ethics abstract होने का मतलब क्या है? abstract होने का मतलब होता है वो चीज़ जो दिमाग में exist होती है, real में नहीं होती है जिसको हम अपने sense से उनको perceive नहीं कर सकते है ना? abstract मतलब something which exists in ideas something which exists in ideas है ना? इसको बोलता है हम abstract ठीक ना इसका कोई physical concrete existence नहीं होता है ठीक है ना? does not have does not have physical concrete existence समझ रहा हूँ? मतलब क्या बोल रहा हूँ मैं? कि abstract होने का मतलब क्या है? ऐसे देखो अब जैसे लव है love है ठीक है ना? god है और जैसे कि मालों की love है, god है, justice है तो यह सब चीज आप सिफ दिमाग में इनको सोच सकते हो ना? कहीं छू सकते हो क्या आपने किसी भी sense से महसूस कर सकते हो क्या नहीं कर सकते हैं तो यह इसलिए इसको बोले जारा है कि यह abstract होते हैं मतलब जो ideas में exist होते हैं जिनको कोई physical existence नहीं होता है और इसको हम अपने sense से भी नहीं perceive कर सकते हैं ना? cannot be cannot be perceived by our senses ठीक हम इनको sense के द्वारा भी perceive नहीं कर सकते हैं एक्जामपल जैसे कि love है ना? आपके जो emotions और God ठीक है न? etc. यह सब कहीं में आ जाएंगे? ethics में ने तो दोसरा essence क्या देखा हम ने? कि ethics क्या होते हैं? subjective होते हैं और abstract होते हैं और पहला क्या देखा था कि ethics का central idea कहें के र府- 봐 रहता है तो मैंने आपको बताया कि वो कहें की रिदू पे रहता है justice के रिदू पे रहता है सब्सक्राइब नेक्स नेक्स क्या बोल रहा हूं एथिक्स नेक्स है एथिक्स क्या होते है न एथिक्स आर इंटर रिलेटेड टू इच अधर इंटर रिलेटेड टू इच अधर जो ethics होते हैं मतलब ethical जो values होती हैं वो highly interrelated होती हैं एक दूसरे से जैसे की example truthfulness के कारण क्या आएगी अगर आप truthfulness रहोगे तो तो आप के अंदर honesty आएगी honesty हो honesty आएगी तो आप के अंदर integrity आएगी आएगी कि नहीं आएगी तो वही ये इसको lead करता है इसको lead करते हैं कि नहीं संग्या रहा है तो हाँ ये highly interrelated होते हैं ठीक है तो ये अपने next lessons देखा next क्या है ethical जो behavior है ethical behavior जो होता है वो देखो यहां जब human to human relation की बात करते हैं न तब भी होता है plus human to other relation human to other interaction तब भी ethical behavior होता है समझ रहूं क्या बोला हूँ जब हम human to human interaction करते हैं तब भी ethical ethics रहती है जब हम human plus other interaction करते हैं तब भी ethics को importance दिया जाता है जैसे कि example next क्या पूल ला था हमें human interaction होता है human to human interaction जब होगा तब भी देखने को मिलता है यह जो ethical behavior है हमारा human to other interaction other interaction other interaction तब भी ethical behavior देखने को मिलता है example जैसे कि मालों की भई environmental ethics की जब बात करते है environmental ethics तो human का environment के साथ कैसा relation होना चाहिए जैसे कि over exploitation ना हो जो sustainable development हो sustainable use हो resources का animal killing ना हो वी इस चिज की बात करते हैं नहीं तो यहां पर आप killing का example बता दोगे यहां पर pollution का बता दोगे यहां पर climate justice की बात कर दोगे है ना तो यह सारी बात करते हैं कि नहीं करते हम तो यह सारी चीजें आपकी इसमें आ जाएंगी ठीक है environmental justice next है biological ethics तो जिसमें हम जैसे कि तो यह जीन एडिटिंग की बात करते हैं तो उसमें भी इथिक्स की बात करते हैं करते हैं कि नहीं करते हैं जैसे की AI के उपर robotics के उपर अलग-अलग नियम कानून बनाते हैं याद करो बताया था artificial intelligence के उपर फिर debate उड़ जाता है कि ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए तो उसमें भी हम सब rules and regulation के हिसाब से काम करते हैं तो यह सब क्या है यह environmental यह जो ethical behavior को बताता है चाहिए हम human to human interaction करें यह human के साथ other interaction करें ethics को वहां पर भी हम ध्यान में रखते हैं तो यह याद रख लेना कि यह ethics में क्या बोल रहा हूं है आपको human to human interaction human to other interaction उसमें भी ethics का ध्यान रखना ठीक है ना next तीन essence देख लिए हम लोगों ठीक है क्या क्या कि ethics किसके center होता है justice के center around होता है next क्या बताया ethics abstract होते है subjective होते है next बताया ethics interrelated होते हैं और अब बताया human behavior जो होता है मतलब जो भी ethical behavior होता है वो human to human में ही नहीं human to human के साथ human to other interaction में भी होता है यह next essence हो गया आपका, ठीक है, यह next essence हो गया, आप देखते हैं next, इसके बाद क्या है, जो ethical standard होते हैं, जो ethics है न, ethics है, ठीक है न, इसको जब हम maintain करते हैं, maintain and sustain, यह maintain और sustain क्यों होते हैं ethics, क्यों, इनको maintain और sustain कैसे रखा जाता है, और क्यों रहते हैं यह, तो by sense of responsibility के आधार पर, है न, जब समाज में responsibility अपनी उठाते हैं, और accountability fix होती है, तो उस हिसाब से फिर आपका, यह जो ethics होती है, वो maintain रहती है, और sustain रहती है, तो ethics are maintained and sustained by sense of responsibility and accountability, समझागे न, तो यह, यह हम करते हैं, और यह ethics कहां से होता है, internal होता है, external होता है, तो वही चीज़ बात आ गई, कि वही external factor से ही, यह ethics को maintain और sustain किया जाता है, ठीक है न, तो यह बात याद रख लेना, क्या बूल रहा हूं, ethics को maintain और sustain करने के लिए, क्या चाहिए आपको, responsibility और accountability यह fix की जाती है, fixed in the society, ठीक है न, किस के प्रती, individuals के प्रती, individuals के लिए, तो मतलब क्या हो गया यह, यह आपका external agency, society एक तरीक से क्या act कर रही है है, आपके, external agency, है न, मतलब यह individual है, यह individual है, यह individual है, यह individual है, और इनको बाहर से दबाव रहता है, ethics को maintain और sustain करने का, यह क्या हो जाएगा आपके external factor, जैसे की society, society का दबाव, ठीक है न, तो यह सब क्या हो जाएगा आपका, यह सब हो गया आपका, next essence, ठीक, next क्या बोल रहा हूं आपको, next देखो, कि यह जो ethics होते हैं, ethics जो होता है, या फिर ethical standards बोल लो आप, ethical standards, यह यह आपका law and law जो होता है, code of conduct होता है, इन से broader होता है, यह broader होते हैं, broader than, law बोल लो आप, है न, rules बोल लो आप, आप code of conduct बोल लो, है न, इन से हमेशा broader होता है, मतला, ethics ने जन्म दिया हैं इन चीजों को, इन चीजों से ethics नहीं चलता है, है न, इनने इनको जन्म दिया है, तो ethics हमेशा precede करता है, ठीक है न, ethics हमेशा precede करेगा इनको, ठीक है न, यह जो law, rules, code of conduct हैं, यह सब, ठीक है न, तो यह भी essence हो गया, यह भी essence हो गया, next देखते हैं क्या है, next ethics जो होता है, ethics डिफरेंट लेवल पर operate करता है, है न, ethics operates at different level, है न, different, different level पर ethics operate करता है, जैसे कि हम बात करते हैं, individual level पर क्या ethics होना चाहिए, हमने देखा कि बई, अलग होता है, है न, बई, organizational level पर ethics होती है, है न, organizational level पर भी ethics होती है, इसे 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 इंटरनेशनल एथिक्स अलग होता है, जहां पर आपको पीस को सम्मान दिया जाता है, एक दूसरे की टेरिटरी की रिस्पेक्ट की जाती है, वो इंडिविज्वल लेवल के लिए अलग है, इंडिविज्वल लेवल में ओनेश्टी आनी चाहिए, टूथुलनेस होना एकाउंटबिलिटी होनी चाहिए, तो यह सब चीजें होती है, ठीक है, पॉलिटिकल लेवल पर क्या होना चाहिए, जो कि एक भी नहीं देखने को मिल रहा है आप, पॉनिश्टी होनी चाहिए, पॉलिटिकल पार्टी में इंटिग्रिटी होनी चाहिए, अपनी बातों का स next essence क्या है जो ethics होता है वो depend करता है depend upon the context है यह contextual होता है यह मने आपको बताया था ethics क्या होता है context पर depend करता है यहना कौन से context पर जिस पार वो operate करता है in which it is operating मतलव क्या है समझ में आगे इसका कि वही है एथिक्स को हम कांटेक्स के इसाफ से देख देख देते है लिए कि अब एथिक्स काम कर रहा है वैसे वही मयला उने बताये कि आपके सर पर कनपटी पर अगर बंदूक लगा दिया और फिर आपके पास भी बंदूक उसको आपने मौका देख करके उसको मार दिया, तो फिर क्या ये मुडर तो करी दिया आपने, तो क्या ये गलत है क्या, नहीं, बिल्कुल सही है ये, आपने अपने जान बचाने के लिए, हात्मरक्षा के लिए उसको माना है, तो वही बोलो, एथिक्स डिपेंड करता है, कंटेक्स्ट पर, जहां पर वो अपरेट करता है, मतलब क्या है, ये वैरी करता है, एथिक्स क्या करता है, एथिक्स वैरी, ये वैरी करता है, अपनी मीनिंग को ले करके, अपनी इंटेंसिटी को ले करके, वही ethical values कहीं पर उसके intensity कम होगी और उसका different meaning होगा, जैसे कि यहीं वाला situation ले लोगा, तो अभी उसका meaning अलग हो गया, murder तो यह भी है, और murder तुमने सामने से किया था, मालनों दूसरे तरीके से, तो वही murder है, but meaning change हो गया, plus intensity भी change हो गया, मतलब उसी चीज में, कभी-कभी वही values का बहुत गहरा मतलब निकलेगा, कभी वही values का बहुत चिछला मतलब निकलेगा, तो यह ethics की intensity है और meaning होती है, वो vary करती है, vary करती है, according to, according to person, next place, next time, यह भी देखा था ना, है ना, सती का मतलब देखो, सती की intensity उस समय, सोचो आप आज से 100 साल पहले, आज देखो आप, कि क्या उसका meaning है, meaning और intensity, है ना, place में देखो, corruption यहां पे देखो, और जापान में देखो, person देखो, मतलब कि यहां का person आप उठा लो, है ना, और यही आप चाइना का person उठा लो, तो यहां पर democratic values को important देगा, वहां पर वो communist ideology को importance देगा, तो वही बताया ना, कि ethics क्या होता है, depend करता है, context पर जहां पर वो operate करता है, और यह vary करता है, plus इसकी meaning और intensity भी change होती रहती है, कब person की आधार पर, place की आधार पर, time की आधार पर, तो यह बात थुरह से याद रख लेना, कि यह बहुत important point है, यह आप समस्ते हो ऐसे हैं, next, क्या बोल रहूं है, ethics को, ethics मैंने क्या बताया था, ethics dynamic होते है, change होते है, time to time, largely static होते है, कुछ values तो change नहीं होगी, society में क्या होते हैं कि कुछ values जोती है, वो इतनी ज्यादा established हो चुकी है, कि वो ऐसानी से change नहीं होती, तो मतलब largely static है और dynamic भी तो है, आप ऐसे बोल सकते हो, largely static है, बट हमेशा static रहेगा, ऐसा नहीं बोल सकते हैं, कि यह dynamic है, मतलब change होता है, changes कैसे होते हैं, अभी होता है, according to, यह सारी चीज़ें, तो यह आपने देख लिया, तो मतलब क्या होगा, इसका मतलब यह है, शेव करना है, मतलब trim करना है, मतलब ethics की कुछ values को change करना है, जैसे कि मानलो आप cast system है, cast system अभी save हो रहा है, उसमें trimming की जा रही है, कि cast system अभी, cast system से भी best example ले लो dowry, dowry को ले लो आप, dowry अभी क्या हो रहा है, trim हो रहा है, मतलब क्या हो रहा है, trim के साथ मतलब उसमें changes आ रहे हैं, अभी तक वो dowry समाज का part बना जा रहा था, लेकिन आप बहुत सारे वर्ग dowry को नहीं मानते हैं, dowry को मतलब एक stigma attach करने लगें, तो यह trim होती जा रही है, तो मैं क्या बोलो, ethics को save करना या trim करना, है ना, वो isolation में नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना, cannot be done, cannot be done in isolation, है ना, कोई भी ethical values को हम isolate रख करके उसमें नहीं देख सकते हैं, हमको उसको sustain करना है, तो उसको क्या करना पड़ेगा, हमको उसको समय की सांसाथ adjust करना पड़ेगा, और जो negative चीजे हैं, उसको हमको trim करके side करने पड़ेगा, ठीक है, next क्या बोल रहा हूँ, कि यहां पर person है, यह person है, और यह उसका environment है, person और environment का क्या होता है, interaction होता है, और इस interaction के कारण क्या होता है, person का behavior होता है है ना और ये behavior कैसा होना चाहिए जश्ट होना चाहिए यही चीज ethics बताना चाहता है और वो करना चाहता है मतलब क्या बोल रहो है मैं बोल रहो हो कि वई यह आप उसका nurture यह nurture है और यह nature nurture मतलब उसका parlan potion कैसे हुआ है यह दोनों चीज क्या बता रही है एंवार्मेंट को बता रही है है ना कि माहौल उसको कैसा मिला है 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 ना मतलब यहां पर नर्चर मतलब किसका पालन पोशन हुआ है मतलब उसके अंदर क्या वैलूस इंकलकेट हुए जिसको हम क्या बोल देते हैं सोसलाइजेशन यह नेक्स है नेचर मतलब कि वह किस हिसाब से वह पड़ा है किस क्लाइमेट में वह रहा है ना जैसे कि बोलते हैं यहां पे नर्चर में भी एक चीज़ आप समझ जञेते हों लोग उते थे तो वह इतने मतलब इंगरनेस क्यों होती थी ना जो ब्रहामण होते थे उनके अंदर इतना विजडम क्यों होता था ठीक है न तो यह सब चीजें सोसलाइजेशन और इसमें आ जाएगी वहीं पर नेचर मतलब कि जैसे की जैसे बोलते हैं ना कि वही नेचर जिस नेचर जिस महल में रहते हैं है ना कि भी आर्टिक रीजन में रहोगे या फिर ट्रॉपिकल रीजन में वहाँ का वहाँ सिर्फ तो उसे सबसुन से वहाँ रहन सच थैयार हो ग कि नही unified यह सी ना कि पढ़ते हैं आप को पता होना चाहिए रहना हम होता है किakte रहावेयरमंटहम क्यों होता है कि इल्Itरमाइन कर भी आजसे क्योंकि वहां का महाल वहां का जो गर्मी का वह है अपने आपको बचाने के लिए बाड़ी से जो वाटर लॉस होने के लिए पगड़ी पहनते हैं तो नेचर डिटर्माइन कर रही है कि नहीं आप किस तरह रही है आप क्या खाओगे कोस्टल एरियास के लोग मचली क्यों खा अरिस्टोटल क्या बोलते थे अरिस्टोटल बोलते थे कि वही ट्रॉपिकल एरियास के लोग क्या होते हैं बड़े दिमाग से तो बड़े तेज होते लेकि लेजी होते लथार जी होते हैं वही पर जो यह मेडिटरेन वाले रीजन के जो लोग हैं यह इतने हाड़ वर्कि होती है wisdom भी होता है इसलिए उन्होंने रूल किया था वर्ल्ड पर तो ऐसी ऐसी बहुत सारी थेोरी होते हैं तो कुल मिला कि मैं यह बोलू हूँ आपको काकेशें होते हैं यह आप फे थडहने यरिया में नहीं रहे हैं सुरू से तो फिर डेजर्ट वाल एन्रिया में रहे हैं उनको देखूं आप उनका सब करेंप हैं सहन अलग रहेगा ना खाने का तरीका अलग रहेगा लग प्यों क्योंकि भाई environment determine करता है कि आप कैसे होती हो ठीक न तो यहां पर एंविर्मेंट आ गया का तै करते हैं यह सब आपका तै करते हैं इनका रूल होता है काहे में कि आपके ethical structure जो होता है person का उसको shape करने में shaping the ethical structure of the person सब्सक्राइब नेक्स क्या बोल रहा हूं यह है ethics नेक्स वीचर है यह ठीक है न यह ethics और यह है person देखो ethics produce करता है है न प्रोड्यूस करता है किसको persons को है पर्संस के behavior है यह ethics ही person के behavior को produce करता है वहीं पर जो person है वो भी ethics को reproduce करता है मतला यह इसको shape करता है और यह इसको shape करता है दोनों एक दूसरे को shape करते हैं जैसे कि example राजा राम मोहन राय महत्मा गांदी इन्होंने ethical standards set कर दिये भगवान बुद्ध स्रीक्रिष्न इन्होंने क्या किया यह जो persons है इन्होंने समाज में जो ethical standards है उनको set किया उसको shape किया कि नहीं किया वहीं पर ethics नॉर्मल वेक्तियों को shape तो करता ही रहता है है ना तो यह भी याद रखना है आप मतलब क्या होता है person सिर्फ सीखता नहीं है culture को बट वो क्या करता है वो चेंज भी लाता है ethical system में और society में ठीक है ना तो यह भी point आपको बता होने चाहिए ठीक क्लियर है देखो एक property या फिर a questions यह होता है कि ethics को हम मतलब ethics क्या होता है कि ethics को हम shape करते हैं है ना और जब sustain करते हैं उसको isolation में नहीं कर सकते हैं ठीक है ना उसमें क्या होता है कि अभी मैं example से समझाओं और समझ जाओगे इसका मतलब समझाओ ethics cannot be cannot be shaped और cannot be sustained cannot be shaped and cannot be sustained in isolation isolation में वो shape नहीं लेता है और isolation में sustained नहीं होता है क्या होता है देखो एक है environment environment play role play करते हैं यह individual ठीक और उसके साथ साथ यहां पर hereditary जो होता है उसका जिसको हम बोलते है genotype जीनो टाइप यह role play करते हैं ठीक है ना और environment कैसे role play करता है जैसे कि यहां पर environment मतलब जो भी महौल होता है सुरू से हम family में पले बढ़े रहते हैं तो इसको इस process में जो काम करता है उसको बोलते है socialization ठीक है ना हम socialization acquire करते है socialization मतलब होता है socialization मतलब एक process होती है जिससे हम value inculcation करते है ठीक है यह individual socialization के थूरू और genotype मतलब यह hereditary जो रहता है hereditary ठीक है hereditary मतलब जैसे कि जन्म से ही गुण होते हैं जैसे कई लोग बहुत सरमेले सभाव के होते हैं कई लोगों को stage fear होता है कई लोगों को नहीं होता है ठीक है ना तो यह सब का इन सब का interaction होता है मतलब socialization इस तरफ से इसका interaction hereditary का interaction और फिर उसके हिसाब से यह व्यक्ति का behavior आता है है ना तो याद करो वह अलब topic जो मैंने आपको बताया था behavior क्या होता है behavior equals to environment into hereditary यह बताया तो मैंने आपको behavior यह होता है तो हां तो इसलिए पोलता है कि isolation में अलग से कोई ethics जन्र नहीं लेता है यह क्या होता है समय के साथ साथ nature nurture role play करते हैं और shape करते है ethical structure of the person socialization क्या है तो मैंने आपको समझा दिया socialization मतलब एक lifelong process होती है इसमें से कोई भी व्यक्ति norms culture value ideologies है ना जो society की होती है वो उस उस मतलब next generation में या फिर उस individual में acquire होती है ताकि वो क्या हो वो व्यक्ति पार्टिसिपेटिंग member बन सके एक responsible member बन सके काहे का society का मतलब socialization एक means है जिसके द्वारा हम social cultural continuity को attain करते हैं यह भी आप बोल सकते हो तो वहीं पर अगे इस बता दिये मैं आपको society क्या होती है group of people होता है culture क्या होता है some total of values norms tradition tradition custom of the society किसी को यह हम क्या बोल देते हैं यह और यहां से हमने समझा कि ethics का कि इस statement का क्या मतलब है कि isolation में ethics को नहीं किया जा सकता कैसे करते हैं यह एक long process उस पर काम करती है और उसको shape करती है और उसके द्वारा फिर जो ethics होता है वो sustain करते हैं तो यह सब कुछ essence हमने निकाला ethics का अभी तक जो भी पढ़ा उससे ethics का essence निकाला कि यहां ethics क्या है कैसा है और जो भी पढ़ा हम लोगों ने ethics का उसका एक सार हमने समझा कि अभी तक जो भी समझा था उसका क्या essence बनता है ethics का तो यह हमने देख लिए